Hey guys, my name is Dr. Shubham Muley and welcome back to BioKatta. So चलिए आज हम सॉल्व करने वाले हैं NTA NEET test अभ्यास की टेस्ट नंबर 44। और टेस्ट चालू करने से पहले आ, कुछ कुछ बच्चों को ना आ, ये जो टेस्ट है वो क्लियरली नहीं दिख पाती है, तो मो, मैं, ये मोस्टली जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, ठीक है, और इसका एस्पेक्ट रेशो भी जो है वो थोड़ा अलग है बाकी वीडियोस के हिसाब से जो यूट्यूब पर होते हैं। तो कभी-कभी यूट्यूब में ग्लिच आ जाता है, तो इसलिए आपको जो टेस्ट जो है क्लियरली नहीं दिख पाती। तो आपको क्या करना है कि कम रिजोल्यूशन पे इसको देखना है, तो आप उसे क्लियरली देख पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की test. So I am ready to begin. यहाँ पे एरोप्लेन मोड पे मोबाइल लेना, this is a favourite feature, okay, क्योंकि इससे डिस्टर्ब नहीं होता है। फिर एक बार टेस्ट चालू हो गई तो, तो यहाँ पे टेस्ट जो है हमारी चालू होने वाली है। और इसी के साथ साथ हमारी PODCAST SERIES भी चालू हो गई है, ठीक है। आप अगर पढ़ाई करके थक गए हो या फिर ट्रैवल कर रहे हो तो आपको सिर्फ हेडफोन कान में डालने हैं और पूरा पॉडकास्ट जो है NCERT revise जो है आपका हो जाएगा। उसकी लिंक जो है मैंने नीचे दी है, तो वो भी आप जरूर देख लीजिएगा। और टेस्ट चालू हो गई है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Read the following statements about the golden algae and select the one which is false. Okay, golden algae are the chrysophytes. Yes, they belong to Plantae. They not belong to Plantae. Easy MCQ. तो आगे बढ़ते हैं। They belong to algae. Uh, Amol suffers from a liver failure. Okay, and he advised liver transplantation. He has been advised a medicine help him except a donor liver. What would be the medicine? What could be the source from which it commonly obtained? तो कंसेप्चुअल एमसीक्यू बहुत ही अच्छा एमसीक्यू है, ऐसे एमसीक्यू मुझे पसंद है। तो अमोल जो है उसे लीवर फेलियर हुआ है, उसका लीवर ट्रांसप्लांटेशन करने वाले हैं और उसे लीवर ट्रांसप्लांटेशन सक्सेस हो इसलिए उसे एक मेडिसिन दी गई। तो मोस्टली क्या दिया जाता है, जो मेडिसिन दी जाती है वो क्या होती है, इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट होता है, ठीक है, क्योंकि हमारी बॉडी उसे एक, क्योंकि कोई भी अगर नया टिश्यू या नया पैथोजन हमारे बॉडी में आता है तो हमारी इम्यून सिस्टम जो है एक्टिवेट हो जाती है और उसके ऊपर हमला कर देती है, उसे एक्सेप्ट नहीं करती, ठीक है, वहाँ पे एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स तैयार होता है। तो इसलिए वो ना हो, इसलिए हमें इम्यून सप्रेसिव एजेंट जो है दिया जाता है और वो होता है मोस्टली साइक्लोस्पोरिन, ठीक है, साइक्लोस्पोरिन ए, और वो जो है एक फंगाई से ऑब्टेन किया जाता है बाय ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। तो यहाँ पे ऑप्शन है C option is correct. Okay, Jay fell ill after another conceptual MCQ. Okay, तो ये जो टेस्ट है मोस्टली अबाउट कंसेप्चुअल एमसीक्यू के बारे में होने वाला है। Jay fell ill about having sandwich which was kept in the refrigerator, but the bacteria and viruses do not survive in a cold temperatures. Okay, so Which responses must have the microorganisms adapted in order to survive. तो यहाँ पे हमें क्या बोला गया है कि जय जो है, जय ने सैंडविच खाया, जो कि रेफ्रिजरेटर में रखा हुआ था। तो ऐसा नॉर्मली देखा जाता है जब रेफ्रिजरेटर में फूड रखा जाता है तो बैक्टीरिया और वायरस जो है वो कोल्ड टेम्परेचर में सर्वाइव नहीं करते, लेकिन ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है ये सर्वाइव कर गए, तो इन्होंने क्या अडेप्ट किया होगा, कौन सी मेथड जो है अडेप्ट की होगी। सो माइग्रेशन तो नहीं किया होगा, वो उसी ब्रेड में रहे, ठीक है। कन्फर्मेशन मतलब क्या, टेम्परेचर उनका रेगुलेट नहीं किया होगा, खुद के बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल रख के बाहर के एनवायरनमेंट के आ, अलग हो, लेकिन खुद का जो उन्होंने मेंटेन वो तो मोस्टली नहीं देखा जाता है। सस्पेंशन, जहाँ सस्पेंशन जो है ये मोस्टली देखा जाता है। क्या होता है कि ये जो बैक्टीरिया और वायरसेस है ये अपनी एक्टिविटीज जो है स्टॉप कर देते हैं जब अनफेवरेबल कंडीशन हो, ठीक है। तो इससे जो है इनएक्टिव स्टेज में रहते हैं। जब उसने जय ने वो जय हाँ जय ने वो बाहर लाया होगा, नॉर्मल कंडीशंस आई होगी, तब ये ने क्या क्या होगा, ये फिर से एक्टिव हो गए होंगे, तो सस्पेंशन इनका टूट गया होगा और फिर से जो इन्होंने वो एक्टिव हो गए होते, इसलिए उसे जो है फूड पॉइजनिंग जो है हो गया। तो यहीं पे इसका ऑप्शन आता है C option. According to three domain classification, Methanococcus and the Rhizobium belong to three domain Archaea, Bacteria, Eukarya. तो मेथानोकोकस आएंगे आर्चिया में, राइजोबियम आएंगे बैक्टीरिया में आएंगे, ठीक है, you, you bacteria, ठीक है। सो यहाँ पे देखा जाए तो different domain and different kingdom, ठीक है, क्योंकि किंगडम भी अलग ही आने वाला है ना। मिथेनोकोकस का किंगडम जो है मोस्टली क्या नाम है उसका, मोनेरा, मोनेरा में आएंगे, ठीक है, वो प्रिमेटिव बैक्टीरिया तो मोनेरा में आएंगे वो मोस्टली, और राइजोबियम जो आएंगे वो मोस्टली बैक्टीरियाज में आएंगे, प्रोकैरियोट्स, ठीक है। तो देखा जाए तो option will be C option. Identify the true or false statement about the sewage treatment plants. Okay, the water is less polluted if the BOD is high. नहीं, वाटर ज़्यादा पोल्यूटेड होता है अगर BOD biological oxygen demand बढ़ गई है, इसका मतलब वाटर जो है ज़्यादा पोल्यूटेड होता है। तो फर्स्ट फॉल्स किस में दिया है, ए और सी में दिया है, ठीक है। तो बी और डी जो है एलिमिनेट हो गए। Flocs are formed by anaerobic bacteria, no, flocs are formed by aerobic bacteria, ठीक है, विद फंगल फिलामेंट्स। तो सेकंड भी फॉल्स किस में दिया है, सेकंड भी फॉल्स एक ही ऑप्शन में दिया, that is C option. तो इसका आंसर हमें आ गया, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, टाइम सेव करते हैं, बाकी के भी वैसा ही होगा answer. The population of the city was six thousand, okay, in this year two thousand nineteen there was two thousand fifty new births in the city and six fifty deaths. तो एक सिटी है, उसका इनिशियल पॉपुलेशन सिक्स थाउजेंड है। दो हज़ार उन्नीस में क्या हुआ कि वहाँ पे दो हज़ार पचास न्यू बर्थ्स हो गए और छः सौ छः सौ पचास जो है वो मर गए, और तेरह सौ पच्चीस लोगों ने जो है माइग्रेटेड किया, ठीक है, While the 175 people जो है उन्होंने सिटी छोड़ दी और 1325 जो है वो सिटी में आ गए, मतलब ई माइग्रेशन किया और 175 ने ई माइग्रेशन किया। तो व्हाट इज द पॉपुलेशन? तो पॉपुलेशन टोटल काउंट करना है तो फॉर्मूला क्या है अपने पास? Total population equal to initial population, फिर नंबर ऑफ बर्थ्स कितने हुए, फिर, फिर प्लस उसमें ई माइग्रेशन कितने, मतलब आए कितने। तो यहाँ पे 6000 पहले था, फिर 2050 नए बर्थ हुए, फिर 1325 आ गए, तो ये यहाँ पे ये हो गया। फिर इनमें से हमें माइनस क्या करना होता है कि कितने डेथ हुए और कितने चले गए, तो मतलब इसमें से माइनस क्या करना होगा 650, ठीक है, और फिर से एक बार माइनस करना होगा 175 उसमें से। तो अगर आप यहाँ पे करते हो तो 6000 प्लस 2050 8050, ठीक है, फिर 8050 प्लस, अ, 1000, ठीक है, 1000, 8050, then 9050, 9050 plus, uh, 25 this, 9050 plus 9075 and this 300, 9375। फिर उसमें से हमें माइनस करना है क्या, तो 650 माइनस 175 ये आता है टोटल 8550 के आसपास, ठीक है। सो ऑप्शन होगा इसका C option. Which of the following statements are correct about the cellular organization? Okay, mesoglea is a layer present between ectoderm and endoderm of diploblastic animals. Yes, mesoglea present होता है diploblastic animals में। Mesoderm is a layer present between ectoderm, endoderm of diploblastic. नहीं, अभी तो मैंने बोला कि mesoglea होता है, तो B false है। तो पूछा क्या गया हमें, करेक्ट कौन सा है, तो पहला तो करेक्ट है। Then mesoglea is a layer present between ectoderm and endoderm of triploblastic. No, it's absent. Mesoderm is layer present between ectoderm, endoderm of triploblastic animals. Yes, it's correct. तो यहाँ पे 1 and 4 are the correct, जो कि डी ऑप्शन में है। Lichens are the symbiotic association between two organisms. Which of the following statements about them is true? Lichens are fast growing organisms that live for short period. No. Algal component is called <clears throat> mycobiont and fungal component is called phycobiont. Algal को phyco और फंगल को माइको कहा जाता है, तो ये भी गलत है। They are the pioneers of vegetation on the rocks. Yes, ठीक है, पायनियर्स होते हैं बेरन रॉक्स पे, वो सबसे पहले आते हैं, उसका सॉइल में ट्रांसप्लांटेशन करते हैं, तो दैट इज करेक्ट। और वहाँ पे लास्ट ऑप्शन सिटीज़ में दिया था, तो सिटीज़ में आ ही नहीं सकते, पोल्यूटेड एरियाज में लाइकेन ग्रो ही नहीं होते। From the given options identify the options which has the family and the class. House fly family Diptera, class Insecta. Diptera नहीं होता है, उनकी फैमिली जो है आई थिंक मस्किडी होती है, मस्किडी। वीट सोलानेसी फैमिली में नहीं आते, वीट पोएसी फैमिली में आते हैं, क्लास मोनोकॉटिलिडॉन, तो यहाँ पे सी ऑप्शन में दिया गया है। तो आगे बढ़ते हैं। In how many of the following primary succession which occur? Abandoned farmland, okay.
Newly created pond, bare rock, burn forest. तो प्राइमरी सक्सेशन कहाँ पर होता है कि जहाँ पे अब तक कोई भी लिविंग जो है रहा नहीं है, ठीक है, कहाँ पे जहाँ पे लिविंग जो है कभी एग्जिस्ट ही नहीं हुआ, ठीक है, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, वहाँ पे प्राइमरी सक्सेशन होता है। तो यहाँ पे फार्म लैंड तो उसमें हो चुका है ऑलरेडी, तो उसमें तो नहीं होगा। बर्न फॉरेस्ट में भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स आ जाए तो वहाँ पे भी नहीं होगा। तो कहाँ पे होगा? Newly created plant and bare rock, जहाँ पे हमने बोला कि अभी लाइकेंस आते हैं बेयर रॉक पे। So bare rock, newly created plants and bare rock, B option. How many of the following enzymes are involved in the digestion of food in adults? Salivary amylase होता है, yes. Trypsinogen, yes. Pepsin, yes, तीन तो हो गए। लाइजोजाइम नहीं होता है, लाइजोजाइम is antibacterial enzyme जो कि आइज में प्रेजेंट होता है, तो ये छोड़ दो। लाइपेस ये होता है, या चार हो गए। रेनिन, रेनिन भी डाइजेस्टिव एंजाइम है, लेकिन ये एडल्ट में नहीं पाया जाता, ये बच्चों में पाया जाता है, बेबीज में पाया जाता है मिल्क डाइजेस्ट करने के लिए, तो चार ही है, तो D option. The following options have a property of fungus paired with its example. Which of these, uh, which of these is an incorrect pair? Okay, sporangiospores mucor सही है, कोनिडियम पेनिसिलियम में पाया जाता है, सही है। Asexual reproduction is absent in Agaricus, no, उसमें प्रेजेंट होता है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन मोस्टली अगेरिकस में प्रेजेंट होता है। स्पोर्स के फॉर्म में नहीं होता है लेकिन फ्रेगमेंटेशन के फॉर्म में होता है, तो यस it's correct. तो बेसिडोमाइसिस में आता है वो, इसलिए। Identify the correct match between the organism and the appropriate reproductive structures. Algae, algae किससे होती है? बाय जूस्पोर्स। ए का वन का डी किसमें दिया है? वन का डी बी और सी में दिया, बी और डी में दिया है, तो ए और सी एलिमिनेट हो गए। पेनिसिलियम, पेनिसिलियम का कोनिडिया आएगा, टू का बी, टू का बी किसमें दिया है? सिर्फ डी ऑप्शन में दिया है, तो ये ऑप्शन आने वाला है। सो टाइम सेव करते हैं, आगे बढ़ते हैं। Identify the correct number of food chains in the given below. Okay, कितने फूड चेन से पहचानना है? तो सबसे पहले यहाँ पे देखो कैरेट है, कैरेट को रैबिट खा रहा है, रैबिट को फॉक्स, ये एक हो गया। फिर यहाँ पे दूसरा ग्रास है, ग्रास को रैबिट खा रहा है, उसको फॉक्स खा रहा है, ये दो हो गया। फिर यहाँ पे ग्रेन्स है, ग्रेन्स को माइस खा रहा है, माइस को आउल्स खा रहे हैं, ये तीन हो गया। फिर ग्रेन्स को ग्रास हॉपर्स खा रहे, ग्रास हॉपर्स को आउल्स खा रहे, चार हो गया। फिर यहाँ पे ग्रासेस को भी ग्रास हॉपर्स खा रहे, ठीक है, और ग्रास हॉपर्स को आउल्स खा रहे, पाँच हो गया, ठीक है। Then grains को बर्ड्स खा रहे और बर्ड्स को फॉक्सेस खा रहे, कितना हो गया? छः हो गया। तो I think यहाँ पे कंप्लीट हो गया और कोई नहीं बचता है, या सिक्स, सिक्स हो गया, यस। चलो आगे बढ़ते हैं।
Which of these muscles don't exist in animals? Okay, striated in appearance and voluntary action, yes, skeletal muscles. Unstriated in appearance and involuntary in action, yes, smooth muscles. Striated in appearance and involuntary in action, cardiac muscles. Unstriated in appearance and voluntary in action, ऐसा कोई मसल नहीं होता है, so D option. In each of the, these elements, diploid stage of their life is dependent on the haploid stage of their life. Okay, in which of these plants diploid stage मतलब क्या, स्पोरोफाइटिक गैमेटोफाइटिक पे ऊपर डिपेंडेंट है, ऐसा ब्रायोफाइट्स में होता है जहाँ पे हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल देखी जाती है। सो रिसिया और मार्केंशिया किसके एग्जांपल है, ब्रायोफाइट्स के। सो ये option. Which of the following plants have albuminous seeds? Albuminous seeds मतलब क्या, जहाँ पे एंडोस्पर्म जो है परसिस्टेंट रहता है, ठीक है, सीड फॉर्मेशन होने के बाद भी कंप्लीटली कंज्यूम नहीं होता है। तो ये व्हीट में देखा जाता है, कैस्टर में देखा जाता है, सनफ्लावर में देखा जाता है, बार्ली में भी देखा जाता है। तो यहाँ पे कितना कौन सा ऑप्शन होगा, दैट इज डी ऑप्शन, ठीक है, wheat, castor, sunflower, barley. A fowl consumes grains, what will be, what will we call the rate at which new organic matter is produced by the fowl? Fowl मतलब यहाँ पे देखा जाए तो ये जो है सेकेंडरी कंज्यूमर है, और secondary consumer organic matter produce करता है तो उसे हम क्या कहते हैं, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। अगर प्रोड्यूसर ने किया तो उसे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। तो secondary productivity, productivity that is D option. Identify 1 2 3 and select the option. किधर है 1 2 3? अच्छा इधर है, ओके। सो यहाँ पे देखा जाए तो 1 जो है ये एक्टिन है, मतलब क्या एक्टिन फिलामेंट है, और यहाँ पे each actin filament is made up of 2 F actins heavy helically bound. हाँ, दैट इज बी ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी होगा इसका, लेकिन फिर भी दो जो होगा वो क्या होगा, tropomyosin filaments, tropomyosin filaments B में है, यस। और यहाँ पे थर्ड जो है वो क्या हो गया, ट्रोपोनिन, तो यहाँ पे बी में है। तो आगे बढ़ते हैं। Which of these statements accurately describes the correct description of flagella in algae? In Phaeophyceae, motile spores have 2 to 8 equal size lateral flagella. No, यहाँ पे, अ, फियोफाइसी में मोटाइल स्पोर जो होते हैं बायफ्लैजिलेट होते हैं, अ, और अनइक्वल एंड लैटरल होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अनइक्वल एंड लैटरल होते हैं। तो ऐसा कोई ऑप्शन, यस यहाँ पे डी ऑप्शन में दिया है, देखो वही इसका आंसर होगा। तो आगे बढ़ते हैं।
The plant breeder wants to obtain a superior quality maize crop. What are the sequences sequence of events he must follow to pollinate the maize flower with the chosen pollen? Bagging, dusting of pollen, rebagging, bagging, emasculation, dusting of pollen, rebagging, emasculation. सबसे पहले तो बैगिंग करते हैं, ये तो मालूम है, उसके बाद इमेस्कुलेशन करते हैं। लेकिन मेज जो है यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, तो उसके एंड्रोशियम, उसके स्टेमन्स काटने की ज़रूरत नहीं हमें कि अगर हमें क्रॉस पॉलिनेशन कराना है तो, तो सीधा बैगिंग करेंगे, डस्टिंग ऑफ पोलन करेंगे और री बैगिंग कर देंगे, तो उसका इमेस्कुलेशन करने की ज़रूरत ही नहीं। तो यहाँ पे ये option. Which of the following act is not a part of evil quadrat? Evil quadrat में सबसे पहले देखो, इविल क्वाड्रेट मतलब क्या, फोर इंपॉर्टेंट मेजर कॉजेज जिसकी वजह से बायोडाइवर्सिटी जो है लॉस हो जाता है। तो उसमें देखा जाए तो हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन आता है, ठीक है, जैसे कि destruction of rain forest and cultivation. फिर एलियन स्पेसीज इन्वेजन आता है, जिसमें यहाँ पे नाइल पर्च, देखो introduction of Nile perch lead to the destruction of species of cichlid fish, क्या है ये cichlid, cichlid fish, okay. Then shifting extinction of passenger pigeon lead to the extinction of parasitic bird, co extinctions ये भी आता है उसमें। लेकिन बी ऑप्शन देखो यहाँ पे shifting of endangered species out of their natural habitat to special setting, that is ex situ conservation. तो ये कॉटलेट में नहीं आएगा, ये डाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए प्रोसीजर बनी है ना, तो बी ऑप्शन नहीं आएगा। While the examining his knee jerk, Suresh doctor found that there was no response, but Suresh informed another conceptual MCQ. मतलब ये जो टेस्ट है ये conceptual uh, MCQs में यहाँ पे ज़्यादा डाले उन्होंने। तो while examining knee jerk of Suresh doctor, Suresh doctor found that there was no response. ठीक है, सुरेश का कोई नी जर्क नहीं आ रहा था। सुरेश ने इन्फॉर्म किया डॉक्टर को कि वो जो है फील करा रहा है, ठीक है, फील हो रहा है उसके कि जब टेंडन उसका हैमर जो है उसको टेंडन को टच कर रहा है, लेकिन उसका नी जो है रिफ्लेक्स एक्शन नहीं दे रहा। तो मतलब यहाँ पे सेंसेशन जा रहे हैं, एफरेंट पाथवे तो ठीक होंगे, डॉर्सल गैंग्लियन सेंसरी पाथवे लेके जा रहा है वो भी ठीक होंगे, रिसेप्टर्स पेन ले रहा है तो वो भी ठीक होंगे, लेकिन इफेक्टर जो है, इफेक्टर पाथवे वो काम नहीं कर रहा है, इसलिए से उसे इफेक्ट इफेक्ट जो है वो नहीं दे पा रहा है, ठीक है, रिस्पॉन्स जो है वो नहीं दे पा रहा है। तो यहाँ पे इफेक्टर पाथवे में कुछ प्रॉब्लम होगा। Which of these statements regarding the modified roots and the stem is incorrect? Okay, incorrect पूछा गया क्या है? Asparagus adventitious roots modified for food storage, yes. Prop roots are mechanical support, yes. Underground stems of potato, ginger, turmeric, jamaican, colocasia modified for photo. Underground में फोटोसिंथेसिस कैसे होगा? C option.
Which of the following is incorrect regarding the biodiversity? Species diversity is highest in poles and decreases towards tropics. No, lowest in poles and decreases increases towards tropics होता है, तो ये इनकरेक्ट है first. Stable community shows more productivity, yes it's correct. Sacred groves are type of ex situ conservation, no. Sacred groves हम जिस एरियाज में नेचुरली वो फॉरेस्ट रीजन होता है वहीं पे उसको जो है सील कर देते हैं, वहाँ पे किसी को भी एंट्री नहीं देते हैं, ठीक है। सैक्रेड ग्रोव्स मानते हैं उसे, कोई भी ह्यूमन विदाउट परमिशन जो वहाँ पे जा नहीं सकता, तो वो इन सिटू कंजर्वेशन होता है, तो ये भी गलत है। More solar energy is available, tropics contribute to its higher productivity, yes जितना सोलर एनर्जी होगा उतना ज़्यादा होगा, अच्छा होगा। तो यहाँ पे देखा जाए तो 1 and 3 are the incorrect, D option. Which part likely to be affected in the ear when the individual feels giddiness, loss of body balance and suffers from the ear disease? कौन सा होगा जो एक इक्विलिब्रियम हैंडल करता है, ठीक है, maintenance of balance and body posture करता है in part of ear, that is crista ampullaris and macula, C option. Which structure does not, which structure does the cells need for movement? Microfilaments लगते हैं, लगते हैं ना, माइक्रोट्यूब्यूल्स लगते हैं, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स। यहाँ पे दो ऑप्शन करेक्ट आ गए तो 100% क्या आने वाला है, ऑल ऑफ दिस ही आने वाला है। जैसा कि मैं आपको हर टेस्ट में बताते आऊँ कि अगर ऑल ऑफ दिस है ऑप्शन में तो seventy eight, seventy to eighty percent all of this रहेगा, लेकिन उसको 100% कंफर्म करने के लिए हम क्या करते हैं, कोई भी दो जो है वो श्योर है क्या देखते हैं, तो उसका ऑप्शन ऑल ऑफ दिस ही होता है। Which of the following statements are in accordance with the observation of geographer Alexander von Humboldt? Okay, so within a region species richness increases with increasing explored area but within a limit. Yes, it's according to the law of, ठीक है, observation of Humboldt. The relation between species richness and the area is rectangular hyperbola. Yes, it's correct. The richness of species decreases, नहीं अभी तो हमने करेक्ट है बोला था कि इंक्रीज होता है। There is no relation between explored area and species richness, तो हाइपरबोला ग्राफ कैसे आएगा? तो यहाँ पे first 1 and 2 are the correct according in accordance with the Alexander है, तो ये option. According to accepted concept of the hormone action, if the receptor molecules are removed from the target organs, then target organ will not respond to hormone. देखो यार, हार्मोन अगर रिसेप्टर के साथ बाइंड ही नहीं है तो हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स तैयार ही नहीं होगा। अगर हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स तैयार ही नहीं हुआ तो बायोकेमिकल चेंज नहीं होगा सेल के अंदर, सेल उसको रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, तो इसलिए इसका ऑप्शन ये होगा। इसका पॉडकास्ट जो है वो आ गया है, ठीक है, अभी recent podcast chemical coordination and integration chapter का ही हुआ है, तो वो भी आप सुन लेंगे तो ये सब कंसेप्ट जो है आपके क्लियर हो जाएंगे। तो उसके लिंक है नीचे, देख लेना बाद में। Examine the diagram given below, identify the angiosperm family to which it belongs. Okay, Solanaceae, किधर डायग्राम?
डायग्राम किधर है? Examine the diagram given below. किधर है डायग्राम? एनटीए वाले डायग्राम देना भूल गए। चलो तो क्या करेंगे इसको, किसको क्लिक करेंगे, किसको नहीं कर सकते आगे। The person had some visual difficulties. His examination revealed corneal inflammation, was diagnosed with snow blindness. Which environmental condition may have played role in his illness? तो स्नो ब्लाइंडनेस जो है मोस्टली यूवी रेज जब आती है ना, यूवी रेज का अंदर आइज के अंदर जब चली जाती है तो उससे स्नो ब्लाइंडनेस जैसा होता है, ठीक है। और वो क्यों होता है? Due to ozone depletion. Ozone में होल पड़ गए तो यूवी रेज अंदर आ जाएंगी और वो हमारे आइज को बहुत ही ज़्यादा डैमेज करती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, फिर इन्फ्लामेशन हो जाता है कॉर्निया का, जिससे कैटरेक्ट भी हो जाता है कभी कभी। तो जिसे हम इन्फ्लामेशन ऑफ कॉर्निया जो होता है तो स्नो ब्लाइंडनेस कहते हैं, स्नो जैसा दिखता है विजन। तो ये option. Reena gave birth to the mentally retarded child who had stunted growth. Okay, फिर से कंसेप्चुअल क्वेश्चन। ये जो पूरा पेपर है ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन से भरा है, उन्होंने सारे कंसेप्चुअल क्वेश्चन इसी में डाल दिए, ठीक है। The Reena gave birth to mentally retarded child who also had stunted growth. The doctor inform that child's condition was because of some endocrine problem in the mother during pregnancy. तो प्रेगनेंसी में हाइपोथायरॉयडिज्म जब होता है तब ये सारी प्रॉब्लम जो है मोस्टली होती है। क्रिटिनिज्म नाम से उसे हम जानते हैं, उससे स्टंटेड ग्रोथ हो जाती है, ठीक है। फिर मेंटल रिटार्डेशन हो जाता है, लो इंटेलिजेंट क्वेश्चन होता है, डीफ हो जाता है चाइल्ड, या म्यूट हो जाता है, या स्किन एबनॉर्मल हो जाती है। तो ये सब हाइपोथायरॉयडिज्म के जो है टाइप है। देखो इसका पॉडकास्ट जो है मैंने अभी रिलीज़ किया है, फिर एक बार बता रहा हूँ, और ये सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएगी, आप एक बार सुन लोगे तो। Which of the following statements are correct about the plant known as terror of Bengal, यानी कि वाटर हाइसिंथ, ठीक है, इकोर्निया भी कहते हैं उसे। So it is been native of India, India का नहीं है, ब्राज़ील का है, ब्रिटिश ने इंडिया में लाया था जब हमारे यहाँ ड्रॉट कंडीशन थी, ठीक है। तो हमारे पास ग्रेन्स नहीं थे, फूड ग्रेन्स, वीट नहीं था, तो उन्होंने वीट हमें दिया था और उस वीट में उन्होंने इकोर्निया के पोलन जो है डाल दिए थे, ठीक है, स्पोर्स जो है डाल दिए थे, और इसकी वजह से पूरे इंडिया में जो है ये स्पीसीज जो है फैल चुकी है। तो it's false, it's not native to India. It is commonly called as water hyacinth and give small flowers. Yeah, it's correct. It is scientific name is Eichhornia crassipes. Yes. It causes disturbance in ecosystem. Yeah. देखो इसके जो रूट है वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन खींच लेते हैं, तो ऑक्सीजन ज़्यादा बढ़ जाता है तो क्या हो जाता है कि फिशेज को ऑक्सीजन नहीं मिल पाता और पूरा जो है वाटर सिस्टम जो है, इकोसिस्टम वो बिगड़ जाता है। पूरा वाटर के ऊपर लेयर फॉर्म कर लेते हैं तो फाइटो प्लांट प्लैंकटन्स की संख्या भी कम हो जाती है क्योंकि सनलाइट नहीं पहुंच पाती अच्छे से। तो यहाँ पे देखा जाए तो two, three and four are the correct.
The mismatch pair among the following is Monodelphous hibiscus, yes. Diadelphous cucurbita, no, cucurbita is not, uh, diadelphous, I think. Diadelphous जो है ग्राम या पी बताया, ठीक है। अगर दो बंडल हुए स्टेम के तो उसको डायडेल्फस कहते हैं, एक हुआ तो मोनोडेल्फस कहते हैं। तो यहाँ पे जो है ये गलत है, ठीक है। डायडेल्फस कुकुरबिटा में नहीं होता है, डायडेल्फस, अ, ग्राम या पी में होता है, ठीक है। सो कुकुरबिटा में आई थिंक, अ, सिनांड्रस कंडीशन होती है, ठीक है, सिनांड्रस कंडीशन होती है। तो इसमें जो है ये मतलब फ्यूज़ होता है, ठीक है, पूरा स्टेमन जो है फिलामेंट, अ, फ्यूज़ होता है पूरा, तो ये गलत है। रमेश ग्रैंडफादर, फिर से एक बार conceptual question. Ramesh grandfather falls ill repeatedly due to infection. Okay, the doctor says it's because his immunity is lowered owing his old age. Which of the following is likely to affected? Simple है, थाइमस ग्लैंड। थाइमस ग्लैंड हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है और ये जो है एज के साथ जो है ये डीजनरेट होती जाती है, तो इसीलिए जो है इसका आंसर क्या आने वाला है, thymus gland. Thymus gland degenerate हो गई इसलिए इम्यूनिटी जो है कम हो गई, तो इसलिए इसका आंसर आएगा D option. Read the following statements among the living plant tissue which has a irregular thickenings and identify the false statement. The cell wall is rigid without any intercellular spaces. Okay, तो living plant tissue which has irregular thickenings, तो ये कोलेनकाइमा होगा, ठीक है। कोलेनकाइमा में इरेगुलर थिकनेस होती है और वो लिविंग है। तो यहाँ पे देखा जाए तो cell wall is rigid without any intercellular spaces, तो आई डोंट थिंक उसमें जो है, अ, इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं होते हैं, तो फॉल्स स्टेटमेंट चुनना है ना हमें, ठीक है। सो सही बात है, तो ए जो है सही है। Then they found in the form of single layered hypodermis of the herbaceous dicotyledonous stem. So I don't think, uh, single layer नहीं होता, दो से तीन लेयर होते हैं उनके, ठीक है। uh, और ये जो है मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो है प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, पूरा फंक्शन को। तो यहाँ पे फोर जो है ये भी करेक्ट है। It is mostly found in monocots and roots. Monocots में नहीं होता है मोस्टली, ये डायकॉट्स में मोस्टली फाउंड होता है। अभी आ-, अगले उसके बी ऑप्शन में ही दिया है, ठीक है। मोनोकॉट, अ, का स्टेम जो होता है वो, अ, स्क्लेरेन्काइमेटस होता है और रूट्स में ये एब्सेंट होते हैं। तो यहाँ पे वन, यहाँ पे two and three are the false, ठीक है, क्योंकि इसमें मल्टी लेयर्ड होते हैं, तो बी ऑप्शन। ओके, तीन जगह मिसमैच कराना, अ, मैच कराना है, मिसमैच नहीं, मैच कराना है। जेलीफिश, जेलीफिश किसको बिलोंग करता है, उसमें क्या होता है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जेलीफिश में टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है और वो बिलोंग करता है स्निडारिया को। स्नो स्निडारिया किसमें आएगा फिर ये ए टू Y, A to Y किस में दिया है? बी में दिया है, तो इसका आंसर यहाँ पे यही होगा। आगे का आप मैच कर लो, ठीक है। तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं, फिर भी बता देता हूँ मैं। स्पॉन्जेस का सिल्वर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आएगा और वो किस में आते हैं? पोरीफेरा में। सो बी फोर जेड देखो यहाँ पे आ गया। तो आगे बढ़ते हैं, ऑलरेडी बहुत टाइम हो चुका है। Which of the following statement is responsible for the uniform mixture of oxygen in stirred tank bioreactor? तो ऑक्सीजन का जो मिक्सचर है यूनिफॉर्म कराने का इन स्टिर्ड टैंक बायोरिएक्टर, वो कौन सी सिस्टम करती है? दैट इज एगिटेटर सिस्टम, ठीक है। एगिटेटर सिस्टम जो है वो यूनिफॉर्मली मिक्स करती है ऑक्सीजन इसके साथ बायोरिएक्टर में, तो ये option. What is the correct difference between the following diagrams? अभी ये ब्लैक ब्लैक डायग्राम्स है, okay. Mesophyll tissue, absence in cuticle, absence of substomatal chamber in the both the leaves. तो लीव्स है, ये तो कंफर्म है, <laughs> ये लीव्स है, ठीक है। Absence of palisade in tissues, तो यहाँ पे देखा जाए ये जो है ना ए वन वन जो है ये डाइकॉट लीफ की है आई थिंक, ये और बी जो है मोनोकॉट लीफ की है, ठीक है। यहाँ पे स्पेसेस दिख रहे हैं ना और टिश्यू एब्सेंट रखना है। और डाइकॉट में देखो मेसोफिल सेल जो है वो डिफरेंशिएटेड होते हैं और वो पैलिसेड सेल जो है और स्पॉन्जी सेल जो है फॉर्म करते हैं, ठीक है, और वो क्लोजली पैक्ड होते हैं। पैलिसेड सेल्स एकदम क्लोजली ऊपर देखो, और यहाँ पे नीचे जो है स्पॉन्जी सेल जो है लूजली पैक होते हैं। लेकिन यहाँ पे पैलिसेड में मोनोकॉट में देखो यहाँ पे पैलिसेड जो है मोस्टली फॉर्म नहीं होते मोनोकॉट में। तो absence of palisade tissue in the two, that is D option, या क्योंकि स्पॉन्जी जो है लूजली अरेंज होते हैं, तो इसमें भी लूजली है, तो यहाँ पे लूजली अरेंज है सब। In Leavitt's hypothesis is to be believed, then the opening and the closing of stomata takes place as a result of potassium ion, ठीक है। पोटेशियम आयन का ट्रांसपोर्ट होता है तो उसी के थ्रू जो है होता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है पोटेशियम आयन्स का, और उसी से थ्रू जो है स्टोमेटा ओपन और क्लोज होता है। Theoretical MCQ. Other than gene therapy, which of the following temporary remedies have been previously used for the treating ADA deficiency? Gene therapy के अलावा एडीए डिफिशियंसी दूर करने के लिए क्या क्या यूज़ किया गया है? तो bone bone marrow transplantation use किया गया है, फिर एंजाइम थेरेपी भी यूज़ किया गया है, ठीक है। सो ये इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका आएगा। How many of the following statement describing the functions of manganese are true? Okay, manganese required during non-cyclic photophosphorylation. Okay, manganese competes with completes with iron and magnesium for uptake. Okay, ये भी करेक्ट है। Magnesium promotes calcium translocation. No, manganese क्या करता है? इनहिबिट करता है calcium translocation in shoot apex, तो ये गलत है। Manganese is an activator of many respiratory enzymes, ये करेक्ट है। तो how many statements true? True तीन है, सिर्फ थ्री जो है फॉल्स है।
Choose the incorrect statements about the mesosomes. फिर से वही टाइप का question. Mesosomes are the specialized membrane structures which are formed by the existence of cell membrane. Yes. They have prominent role in the cell wall formation and DNA replication. Yes. They are found as chromatophores in the cytoplasm of some prokaryotes like cyanobacteria. They help in several secretion of process of enzymatic content. तो यहाँ पे A, B and D तो कंफर्म राइट है। क्रोमेटोफोर्स होते हैं, ठीक है, then but I don't think कि वो मेसोसोम का ही एक टाइप है, वो अलग है क्रोमेटोफोर्स, उसमें पिगमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो C option is mostly incorrect about mesosomes. Two molecules of primary acceptor of carbon dioxide in Calvin cycle undergoes photorespiration. How many glycine molecules will be formed from it? एक नहीं गया है, दो गए। तो नॉर्मली एक जाता है तो क्या होता है फोटो, फोटो रेस्पिरेशन में, अ, तो ये ऑक्सीजन के साथ बाइंड होगा, फोटो रेस्पिरेशन हो रहा है मतलब कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगा, जैसे नॉर्मली क्रेब्स साइकिल में होता है। तो ऑक्सीजन आर यू बी पी के साथ कंबाइन करेगा तो वो क्या करेगा, थ्री पी जे फॉर्म करेगा और फॉस्फोग्लाइकोलेट फॉर्म करेगा क्लोरोप्लास्ट में। फिर थ्री पी जे तो कैल्विन साइकिल में चला जाएगा, फॉस्फोग्लाइकोलेट डिफॉस्फोराइलेटेड हो जाएगा टू फॉर्म अ ग्लाइकोलेट पहले, फिर ये पेरोक्सिसोम्स में चला जाएगा, पेरोक्सिसोम्स में ग्लाइकोलेट जो है ऑक्सीडाइज होगा to form a glyoxylate and hydrogen peroxide, फिर ग्लाइऑक्सिलेट का कन्वर्जन होगा ग्लाइसिन में, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे ग्लाइसिन जो है बन गया अपना, तो एक से यहाँ पे एक ही मॉलिक्यूल बन रहा है ग्लाइसिन का, तो दो कार्बन डाइऑक्साइड होंगे तो दो ग्लाइसिन मॉलिक्यूल बनेंगे, तो that is why B option. People who are known to be lactose intolerant do not produce lactose digesting enzymes. Lactase, that is, this happens because lactase producing gene shut off in their cell connected to the digestive system. Which of the following process is not occur for the mentioned gene? कोई भी एंजाइम प्रिपरेशन करनी है, प्रोटीन सिंथेसिस होना आवश्यक है। अगर प्रोटीन सिंथेसिस नहीं हो रहा है तो एंजाइम का प्रोडक्शन वहाँ पे नहीं होगा, एक्टिविटी नहीं होगा, जीन वो प्रोड्यूस ही नहीं होगी जो इसको एक्टिवेट करती है। तो यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन जो है वो नहीं हो रहा होगा उसका, तो ठीक है, इसलिए जो है वो जीन जो है नहीं फॉर्म हो रही है या एक्टिवेट नहीं हो रही है। Which of the following components of phosphorylation are not found in the stroma lamellae? PS2, PS1, NADP reductase, both A and C. PS1 जो है स्ट्रोमा लैमेली में मोस्टली फॉर्म होता है क्योंकि, अ, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन उसमें होता है और साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में एनएडीपी जो है फॉर्म नहीं होते और उसमें पीसी, पी, अ, फोटोसिस्टम 2 भी एब्सेंट होता है। तो ये स्ट्रोमा लैमेली में नहीं, ये ग्रैना में मिलेंगे हमें पी एस टू और एन ए डी पी रिडक्टेज, क्योंकि ये जो है, अ, नॉन साइक्लिक में दोनों फॉर्म होता है, एन ए डी पी फॉर्म होता है और पी एस टू भी होता है। So both A and C will be the option.
Identify the correct statements among the angiospermic embryo. Scutellum is centrally placed, no, scutellum is laterally placed होता है इन मोनोकॉट्स, तो ये गलत है। Plumule is the stem tip and radicle is a root tip in the dicots, yes is correct. Coleorhiza is a part of hypocotyl in monocots, yes it's a part hypocotyl का होता है। कोलोराइजा मोस्टली रूट टिप होता है in monocots. Monocotyledon zygote gives rise to globular heart shaped embryo. Monocotyledon ने डाइकॉट का देता है to heart shape embryo. So यहाँ पे देखा जाए तो दो and three are correct, C option. Krebs cycle start with the formation of six carbon compound by the reaction between oxaloacetic acid and the acetyl coenzyme A. देखो अगर क्रेब्स साइकिल आपको याद में रखने में प्रॉब्लम हो रही है तो उसका ना मैंने बहुत ही एक सिंपल SHORT ट्रिक बनाया है क्रेब्स साइकिल याद में रखने का। तो वहाँ पे SHORT Tricks की प्लेलिस्ट की लिंक जो है मैंने नीचे दी है, ठीक है। तो उसमें जाके आप क्रेब्स साइकिल का SHORT Tricks एक बार देख लो, आपको क्रेब्स साइकिल के सारे एमसीक्यू कार्बन काउंट के साथ सारे एमसीक्यू जो है एक बार वो देखोगे तो याद में आ जाएंगे और आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। SHORT ट्रिक प्लेलिस्ट एक बार देख लेना। Given below is the representation of very important process in the construction of biomolecule. Choose the correct statement about this process. क्या हो रहा है यहाँ पे? tRNA molecule amino acid आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखा जाए तो mRNA का सीक्वेंस देख के उसको करेक्ट अमीनो एसिड ला रहे हैं, तो राइबोसोम्स है नीचे, ठीक है। यहाँ पे देखो राइबोसोम है, तो बी ऑप्शन देखो, this process takes place in the ribosomes where tRNA carries the amino acids as per the mRNA sequence, यही है B option. Aerobic respiration of glucose produces ATP. How many of them are produced during electron transport chain? 34. NADH2 and FADH2 उसमें ही जो है उसमें ATP बनते हैं ना इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। देखा जाए तो टोटल 10 NADH2 प्रोड्यूस होते हैं क्रेब्स साइकिल में, ग्लाइकोलाइसिस में और लिंक रिएक्शन में, और FADH2 अराउंड 2 प्रोड्यूस होते हैं from the Krebs cycle. So एक NADH2 से 3 बनता है तो 10 NADH से 30 और FADH2 से 2 बनता है तो 2 FADH2 से 4, 30 plus 4, 34 ATPs. In 2-fluor dichlorophenoxy acetic acid is used to eliminate dicotyledonous weeds from the monocot field. ठीक है, B option. A sample of the live microbial cells were presented to the scientist. He decides to stop the synthesis of particular protein in the sample cell. Suggest a modification in the part of the cell for the scientist to enable the prevention of the particular protein synthesis. फिर से एक बार कंसेप्चुअल क्वेश्चन।
तो एक सैंपल दिया गया लाइव माइक्रोबियल सेल्स का साइंटिस्ट को, उसने डिसाइड किया कि उसको ये सिंथेसिस है यहाँ पे प्रोटीन, ये माइक्रोबियल जो फॉर्म कर रहे हैं उसको रोकना है, तो प्रोटीन सिंथेसिस रोकना है तो यहाँ पे जो है क्या करना पड़ेगा, मॉलिक्यूलर लेवल पे एक्ट करना पड़ेगा, इनसाइड द न्यूक्लियस एक्ट करना पड़ेगा। तो डीएनए जो है वहाँ पे जो है डीएनए का सीक्वेंस जो है वहाँ पे चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि डीएनए से आरएनए बनता है, ठीक है, ट्रांसलेशन होता है, फिर वहाँ से एमआरएनए बन गया, फिर वहाँ से जो है ट्रांसक्रिप्शन से जो है प्रोटीन सिंथेसिस होता है। सो एमआरएनए के में ही, में ही चेंज हो गया तो ट्रांसलेशन में नहीं होगा, ट्रांसक्रिप्शन भी नहीं होगा, तो डी आई उसको जो है चेंजेस करने होंगे in the DNA of the nucleus. Identify the correct statements regarding the cytokinins. Cytokinins induce cell division, yes. Cytokinins delay the onset of senescence, yes. Cytokinins initiate chloroplast formation in the presence of light, yes. Application of cytokinins reduce, reduces the apical dominance and stimulation of growth lateral buds, I think yes. तो 1 2 3 4 सारे के सारे करेक्ट है यहाँ पे। Which one of the following statements about the erythrocyte is false? In the life cycle of fetus, erythropoiesis takes place in both liver and bone marrow. Yes. They maintain the viscosity of blood. Yes. They maintain blood pH as they contain hemoglobin, which act as a buffer. Yes. The total quantity of RBC in a human male body is 5.5 million. Total quantity नहीं, वो एक, एक mm of blood में होता है, per cubic mm of blood, 5.5 million per cubic mm of blood, ठीक है, मतलब एक छोटे से ड्रॉपलेट में उतना होता है, टोटल नहीं। तो D option is incorrect. Denaturation is a step in the procedure called as polymerase chain reaction. The step does not involve which of the following process? Breaking and hydrogen bonds of original DNA double molecules. Yes होता है, उसमें denaturation नहीं करते, हम हीटिंग करते हैं 94 डिग्री सेल्सियस, तभी तो denaturation स्टार्ट होता है। एडिशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स नहीं करते, ये हम एक्सटेंशन में करते हैं, तो C option. Which of the following will occur if lysosomes within a cells are damaged? The cell would produce more proteins than it needs. No. The cell would have chloroplast that appear yellow than green. No. The ability of the cell to break down molecules in its cytoplasm would decrease. Yes, क्योंकि इसमें जो है हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं जो प्रोटीन्स का, लिपिड्स का ब्रेकडाउन करना चाहते हैं, करते हैं, ठीक है, तो वो कम हो गया तो इनका ब्रेकडाउन नहीं होगा, तो इसकी एबिलिटी सेल की जो है कम हो जाएगी। Typhoid is caused by Salmonella typhi, जो कि ग्राम नेगेटिव है, फ्लैजिलेटेड बैक्टीरियम है, C option. Observe the following diagram, state the first statement. In the graph minus point minus one zero plus one plus two are the millivolt millivolts and the 0 0.2 are seconds. Yes, correct है। Wave 1 represents impulse generated by the SA node. Yes, P wave है वो। Wave 5 represents ventricular depolarization. No, ventricular repolarization दिखाता है, T wave है वो, ठीक है, ventricular relaxation दिखाता है, लेकिन repolarization होता है वो, तो C option या false से मिल गया हमें। आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not a part of a typical embryo sac formation in angiosperms?
The MMC undergoes meiotic division to form a four megaspores, ये सही है, ये पार्ट है, ठीक है, एंजियोस्पर्म के एम्ब्रियो सैक फॉर्मेशन का। Three mitotic division occurs in megaspore to form a eight nucleated stage, ये भी पार्ट है। The cell walls are formed with three group cells at chalazal end together called as egg apparatus. Cell walls, cell wall formed at the three cells together at the chalazal end. Chalazal end पे एग अपरेटस होता है, नहीं, एग अपरेटस तो माइक्रोपाइल एंड पे होता है, ठीक है, तो ये जो है ये गलत है, C option. Correct statement about the dialysis, it act as a permanent treatment, no permanent treatment नहीं होता है, इसे बार बार करना पड़ता है। Dialysing unit into which the blood is drained contains heparin to prevent coagulation, yes उसमें हेपेरिन होता है, तो यही पे ऑप्शन मिल गया, तो आगे बढ़ते हैं, ऑलरेडी बहुत टाइम हो चुका है। The gestation period in humans is two sixty, two sixty six days का होता है फ्रॉम द फर्टिलाइजेशन, और टू एटी डेज का from the end of the menstrual cycle, तो यहाँ पे दिया है ऑलरेडी A option. What would will correct ABCD in the following development into the pollen grains outer layer. Okay, यहाँ पे हमें फिल इन द ब्लैंक्स करना है। Dash dash develops into pollen grains, तो क्या होता है, माइक्रोस्पोर मदर सेल जो होती है वो पोलन ग्रेन में प्रोड्यूस होती है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन में माइक्रोस्पोर आएगा। The outer layer is called as exine, inner layer intine, ठीक है, तो बी और सी डी में दिया है, ए और सी जो है यहाँ पे एलिमिनेट हो गया। Then in inner layer is made up of cellulose and pectin, तो ये किस में दिया है, डी ऑप्शन में, तो इसका ऑप्शन डी होगा। और in 60% of the angiosperm pollen grains are shed at two cell stage, D option is correct. Each of the following statements concerning seminiferous tubules is correct except before puberty it contains spermatids, नहीं, स्पर्मेटोजोआ होते हैं, प्यूबर्टी के आने के बाद ही उसका जो कन्वर्जन होता है primary spermatocyte, secondary spermatocyte, spermatids, तो यहीं पे मिल गया, तो बाकी ऑप्शन देखेंगे नहीं, टाइम सेव करना है, ऑलरेडी बहुत टाइम हो चुका है। Respiratory system plays an important role of enabling gas exchange and the supply of oxygen to the animals. Although the basic mechanism of the system remains the same, animals display variation in the respiratory system. In the following columns, match the animals with their organ of respiration. तो मैच द फॉलोइंग करना है, सिंपल। तो इतना बड़ा देने के लिए, टाइम कंज्यूम करने के लिए ऐसा ना बड़ा डिस्क्रिप्शन देते हैं, तो ना अगर आपको पता चल जाता है क्या करना है तो ज़्यादा पढ़ते मत जाओ, ठीक है, और मैच द फॉलोइंग सीधा करते जाओ। कंगारू में लंग्स होते हैं, कंगारू में लंग्स होते हैं, ठीक है, तो वन का क्यू आएगा, एक का क्यू किस में दिया है, सब में दिया है, ठीक है। पॉम्फ्रेट, पॉम्फ्रेट में गिल्स होंगे, फिश है ना, तो टू का आर आएगा, टू का आर किस में दिया है, ठीक है, तो यहाँ पे ए और डी जो एलिमिनेट हो गए, तो हमें बी और सी में चूज करना है। कॉकरोच में क्या होता है, ट्रैकियल ट्यूब्स होते हैं। थ्री का एस बी ऑप्शन में दिया है, थ्री का एस, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे थ्री का बी दिया है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन आ गया। आगे बढ़ते हैं। In average menstrual cycle of 28 days, which of the following events is correctly matched with the time of its occurrence? Release of ovum fifth day, no, 14 day पे होता है। एंडोमेट्रियम डीजनरेट्स, नहीं, यहाँ पे जो है डीजनरेट वन टू फोर में होता है, तो ये भी नहीं है। Endometrium secretes nutrient for implantation, जी हाँ, प्रोजेस्टेरॉन सीक्रेट होता है कॉर्पस ल्यूटियम में से, और ये भी न्यूट्रिएंट सीक्रेट करता है, म्यूकस ब्लड वेसल डेवलप होती है तो इम्प्लांटेशन के लिए, तो C option is correct. Which of the following developed through the mutational breeding? I think resistance to yellow mosaic virus, virus भिंडी जो है वो म्यूटेशन से जो है प्रिपेयर की है, म्यूटेशनल ब्रीडिंग से, थ्योरेटिकल एमसीक्यू है, बुक में दिया है। Which of the following is incorrect, okay, regarding the copper T? Okay, encouraging phagocytosis of sperms, yes is correct. Suppressing the motility, yes is correct. Preventing implantation of the blastocyst, yes is correct. Ovulation ये प्रिवेंट नहीं करता है, ठीक है, ये सिर्फ ये जो है इनकी मोर्टेलिटी और ये जो है क्रिएट करता है, ओवुलेशन नहीं प्रिवेंट करेगा, तो डी फॉल्स है। In double standard DNA one of the nitrogen base in adenine whose amount is found to be always equal to that of, adenine की अमाउंट किससे इक्वल होती है? थाइमिन के साथ। थाइमिन को हम क्या कहते हैं? फाइव मिथिल यूरासिल, ठीक है, जो कि पिरिमिडिन है, B option, yes correct. Sterilization techniques as last option for couples because, sterilization मतलब क्या, वैसेक्टोमी या ट्यूबेक्टोमी करना। It is almost irreversible, yes it's correct, ये लास्ट ऑप्शन है क्योंकि ये रिवर्सिबल है। There is a misconception that it will reduce sexual urge to drive, या ये इसकी वजह से भी लास्ट ऑप्शन होता है मोस्टली कपल्स के लिए। इट्स अ सर्जिकल प्रोसीजर, कुछ लोग सर्जरी से डरते हैं तो इसलिए ये भी लास्ट ऑप्शन होगा उनके लिए। There is a lack of sufficient facilities in many parts of the country, ये भी सही है। तो ये सारे के सारे जो है सही रीजन है जिसकी वजह से कपल जो है स्टेरिलाइजेशन जो है लास्ट मेथड चूज करते हैं, ठीक है। तो one two three four conceptual, ये पूरा पेपर कंसेप्चुअल है इसलिए ज़्यादा टाइम लग रहा है। The patient comes to clinic, देखो फिर से एक बार, with a genetic disorder characterized by web neck and the presence of rudimentary ovaries. The person most likely उसको क्या होगा? टर्नर सिंड्रोम होगा, एक्सो सिंड्रोम, उसमें ही जो है ये मोस्टली दिखते हैं, ठीक है। और उसमें एक्स ओ होता है, मतलब क्या एक्स एक ही एक सेक्स क्रोमोसोम होता है, तो इसलिए उसमें रूडिमेंट्री ओवरीज होती है और वेब नेक होता है, तो that is B option.
Alveoli is a site of gas exchange in the respiratory system of humans. Gas exchange occurs due to gradient in the partial pressure of the gases. During the process, partial pressure of oxygen in the alveoli is found to be ज़्यादा ही होगा। अगर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर अल्वियोलाई में ज़्यादा होगा तभी तो वो इसमें आएगा ब्लड वेसल्स में। Higher concentration to lower concentration होता है ट्रांसपोर्ट डिफ्यूजन ऑफ गैसेस, तो more than that of oxygenated blood, B option. Which of the following statement is correct regarding the genes present on the same chromosome? Tightly linked genes on the same chromosomes show very few recombinations. Yes, यहीं पे हमारा ऑप्शन जो है मिल गया, यही करेक्ट स्टेटमेंट है। टाइटली जो होती है वो बहुत ही कम रिकॉम्बिनेशन दिखाती है, जो लूजली अरेंज होते हैं वो ज़्यादा रिकॉम्बिनेशन दिखाती है। It is found that domestic horses have 64 chromosomes in their cell, मतलब डिप्लॉयड है सेल में 64 है। Predict the number of chromosome in the egg cell. एक मतलब क्या, गैमेट्स है, गैमेट्स हैप्लॉइड होते हैं तो 64 के हाफ क्या होगा, 32, तो 32 उसमें होंगे chromosomes. A colorblind man has a colorblind sister but a normal brother. Okay, which of this correct about their parents? So यहाँ पे देखा जाए तो colorblind man has a colorblind sister, तो colorblind sister है मतलब क्या, दोनों मेल्स और फीमेल जो है अफेक्टेड है, ठीक है। मतलब एक तो मदर कैरियर होगी क्योंकि एक नॉर्मल आया है ना, नॉर्मल ब्रदर है तो वाई आने वाला है फीमेल से, लेकिन अगर फादर से एक्स आ गया और इससे भी एक्स आ गया तभी जो है ये कंडीशन आ सकती है कि आ, ये जो एक कलर ब्लाइंड सिस्टर ये कब होगा, जब कैरियर वाला एक्स जो है वो मदर से आएगा और अफेक्टेड वाला एक्स जो है फादर से आएगा। मतलब क्या फादर कलर ब्लाइंड होंगे और मदर कैरियर होगी, तभी जो है डॉटर जो है कलर ब्लाइंड हो सकती है। अगर आप क्रॉस लेके देखोगे तो आ जाएगा answer. Which of this are incorrectly match pair of the post Mendelian phenomenon and its example? Incorrectly match, okay. Incomplete dominance, Antirrhinum majus, yes. Codominance, the type of wings in Drosophila. Codominance नहीं होता है उनमें, इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता है, तो बी ऑप्शन होगा इसका इनकरेक्ट। यहीं पे मिल गया, आगे बढ़ते हैं। The human body the cell contains huge number of enzymes which are biocatalyst help in a smooth metabolic activities. What will be the body temperature and pH level of enzymes to work at optimum level? Normal body temperature पे और अल्कलाइन पीएच पे, ठीक है, या न्यूट्रल पीएच पे जो है मोस्टली ज़्यादा एक्ट करते हैं enzymes. So that is C, 37 degree Celsius and 7. If a mother group is A, father blood group is AB, the blood group of child can not be. कौन सा नहीं हो सकता? ए बी है तो ए हो सकता है, बी हो सकता है, ए बी हो सकता है, लेकिन ओ नहीं हो सकता क्योंकि इसमें जो है मदर का भी ओ नहीं है, फादर का भी ओ नहीं है, तो आई ओ वाले जो जीनोटाइप है वो आएंगे नहीं एलील्स।
Why the Mendel can be considered lucky? All the seven pairs of contrasting characters secreted by him showed the complete dominance. Yes, ये रीजन है। And the allelic pair combination which we consider for dihybrid cross showed independent assortment, ये भी करेक्ट है। तो ये पे आंसर होगा इसका, ये तो मोस्ट करेक्ट है, तो बाकी के मोस्टली नहीं होंगे। तो आगे बढ़ते हैं, टाइम बहुत हो चुका already. The below image summarize the cell cycle of the typical eukaryotic cell using the image as a reference. Determine the activities occurring at the G1 of the cell cycle. क्या होता है G1 में? ग्रोथ होती है सेल की, ठीक है, प्रिपेयर होती है cell to enter into the division second stage, तो A option. What is the true about mutation according to Hugo de Vries? They are large and discontinuous changes. What is not true पूछा गया, तो या they are large and discontinuous changes. Mutations are random and directionless, yes, it's correct. They are heritable and establish new species, yes, it's correct. A single large, a single step large mutation to produce species can never occur, नहीं occur हो सकती है, तो D option is uh, not true. When lactose is digested by the human body, each lactose molecule is broken down into smaller molecules. To which of the categories molecules do these smaller molecules belong? Lactose किससे बना होता है? लैक्टोज जो है मोस्टली बना होता है ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज से, ठीक है। तो हमें क्या पूछा गया है, to which of the following categories the molecules of this smaller molecules belong. तो वो mostly they are non hydrolyzable. ये फिर से अगर ग्लूकोज और गैलेक्टोज को हम हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते, ठीक है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है, स्वीट होते हैं, ठीक है, दोनों भी glucose galactose, and as asymmetric carbon atoms, yes, so B option इसका करेक्ट है। The unique feature of Haldane's hot dilute soap was, Haldane's hot मतलब क्या, उसे ब्रोथ कहा गया था, ठीक है, इनऑर्गेनिक ब्रोथ या कुछ तो भी उसे ऐसे कहा गया था, या so primitive broth, sorry primitive broth उसे कहा गया था। तो उसमें क्या गया था, the molecules did not show any degradation as there was no free oxygen in the enzyme. Primitive broth इसलिए उसे कहा गया था, उसमें ऑक्सीजन नहीं था और वहाँ पे कोई भी डिग्रेडेशन मॉलिक्यूल का नहीं हो रहा था। तो यहाँ पे ए में ही हमें आंसर मिल गया, तो आगे बढ़ते हैं। Okay, a sample was given to the lab technician for figuring out whether the cells of sample come under the category of prokaryote और यूकैरियोटिक। तो यहाँ पे एक सैंपल दिया गया है लैब को, तो उनको पहचानना है कि प्रोकैरियोट है क्या यूकैरियोट है, और उनको चार डाई उनके पास प्रेजेंट है, तो वो कौन सा यूज करेंगे। Acridine orange stains DNA but not RNA, osmium tetroxides stains lipids, eosin stains cytoplasm, Nile blue stains cell nuclei. तो यहाँ पे देखो प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में क्या डिफरेंस होता है। Prokaryote do not have well defined cell nuclear membrane और eukaryote have well defined nuclear membrane. तो हमें न्यूक्लियस में ही पहचानना होगा डिफरेंस क्या है, तो उससे हम पहचान सकते हैं यूकैरियोट है क्या प्रोकैरियोट है। इसलिए हमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को ही डाई करना होगा, तो इसलिए हम क्या करेंगे, नाइल ब्लू जो है यूज करेंगे, C option.
ये क्या है? लीमर है, लीमर है या, या तो लीमर किससे बना करता है? करेक्ट ट्राइक्सोनॉमिक ग्रुप्स पूछा गया, तो वो प्रोज, प्रोज्मी से बिलोंग करता है, या प्रोज्मी, order Prosomia I think. Arrange the following process in the chronological order with respect to cancer. तो कैंसर में सबसे पहले क्या होगा? एक्टिवेशन ऑफ ऑन्कोजेंस होंगे, सी ऑन्कोजेंस, कार्सिनोजेनिक ऑन्कोजेंस। फिर क्या होगा? लॉस ऑफ कंट्रोल होगा सेल साइकिल के ऊपर, जीन्स आ गए मतलब। फिर डैमेज होगा नेबरिंग सेल्स को, और फिर मेटास्टेटिस मतलब पूरे बॉडी में ये फैल जाएगा। तो बी डी सी ए इसमें है ये option. Hepatic caeca are obtained between cockroach are position into foregut और मिडगट के बीच में होता है mostly, so C option. Silencing specific mRNA in order to prevent its translation is known as cell defense mechanism. तो उसे हम क्या कहते हैं? आरएनए इंटरफेरेंस कहते हैं। साइलेंसिंग एमआरएनए मॉलिक्यूल्स उसको, तो क्या होता है ये टोबैको में यूज किया जाता है, तो उसको एमआरएनए का रोक देते हैं, उसको डबल स्टैंडर्ड आरएनए जो है फॉर्म करते हैं। तो C option RNA interference technique है ये। Correct the order of the stages in the cycle of Plasmodium. क्या होगा? सबसे पहले गैमेटोफाइटिक स्टेज होगी, गैमेटोसाइट्स, गैमेटोसाइट्स क्या करेंगे? गैमेट्स फॉर्म करेंगे, यस। फिर यहाँ पे ऊकाइनेट स्ट्रक्चर जो है फॉर्म होगा वो, ठीक है। देन वो सिस्ट फॉर्म करेगा फोरगट के अंदर इंसेक्ट के। देन स्पोरोजाइट जनरेशन जो है रिलीज किए जाएंगे। So gametocyte, gametes, ookinete and oocyst and sporozoites. Read the following statements regarding the animal tissues and identify one that is incorrect. Cuboidal epithelium is commonly found in ducts of glands and tubular parts of nephrons and kidneys. Yes. Compound epithelium covers the dry surface of the skin and has a protective function. Dry तो करता ही है, मॉइस्ट भी करता है, तो यहाँ पे मॉइस्ट भी दे देते तो ये पूरा तरह से करेक्ट हो जाता, लेकिन आगे देखते हैं। Epithelial tissues is not rich in intercellular matrix and is vascular. Vascular नहीं होता एपिथेलियल टिश्यू, तो यहाँ पे बी और सी दोनों भी इनकरेक्ट होने चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो है ऐसा नहीं दिया है, ओनली नहीं दिया है यहाँ पे। अगर बी ऑप्शन में वो सिर्फ देते कि कवर्स ड्राई सरफेस ओनली, तो ये इनकरेक्ट होता, तो ड्राई को तो करता है, तो इसलिए इसका मोस्ट करेक्ट सी ऑप्शन होगा। Below the image of the organic molecule that participate in the formation of biomolecules. In the above image molecule determine the element that will be marked by dots. तो ये बीच में dot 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 है, ये क्या होगा? कार्बन होगा। इतना इजी एमसीक्यू। कार्बन को हाइड्रोजन बाइंड होता है, ऑक्सीजन बाइंड होता है, मेन फ्रेमवर्क जो है कार्बन ही फाइंड करता है, तो ये ऑप्शन ही होगा इसका। सो हे गाइस, हमने यहाँ पे 90 एमसीक्यू जो है सॉल्व कर लिए हैं। कोई अगर गलती से थोड़ी फास्ट करने के चक्कर में मिस्टेक हुई तो बता देना नीचे कमेंट सेक्शन में, ताकि बाकी बच्चों को हेल्प हो जाए। तो मिलते हैं हमें हमारे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। यहाँ पे पहले सबमिट कर लेता हूँ कि यहाँ पे कितने मार्क्स है वो आपको दिख जाए, और जैसा कि मैंने कहा था PODCAST SERIES जो है चालू हो चुकी है, आप हमारा पॉडकास्ट जो है देख सकते हैं, सुन सकते हैं। सारे ऑडियो प्लेटफॉर्म्स में अवेलेबल है, स्पॉटिफाई, गूगल पॉडकास्ट, आईफोन का पॉडकास्ट है उसके ऊपर भी अवेलेबल है और यूट्यूब पे भी अवेलेबल है। उसकी लिंक जो है नीचे दी है, तो वो आप ज़रूर एक बार देख लीजिएगा। इसी के साथ आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, INSTAGRAM पे फॉलो हो, FACEBOOK पे फॉलो कर सकते हो। उसके लिंक्स है सारे जो उसके दिए हैं मैंने नीचे, तो वो भी आप एक बार ज़रूर देख लेना, ठीक है। तो अभी जो के लिए जो है यहाँ पे रुकते हैं, सिंक हो रहा है डाटा। और NTA NEET test के तो हर रोज़ मैं टेस्ट लाइव हर रोज़ डेली सबसे पहले आपको सॉल्व करके देता हूँ, तो उसका पूरा प्लेलिस्ट है, उसकी लिंक जो है नीचे दी है, तो वो भी यार एक बार देख लेना। And don't forget to like, share and subscribe. यार लाइक करा करो, शेयर करा करो, सब्सक्राइब करा करो, अ, क्योंकि थोड़ा सा फिर हौसला बढ़ जाता है, अच्छा लगता है कि आप लाइक करते हो, कमेंट करते हो नीचे। तो, अ, सो ये काफ़ी देर लगा रहा है यहाँ पे, तो हो गया यहाँ पे। सो 356 दिखा रहा है मार्क्स, तो यहाँ पे कोई तो भी मार्क करना रह गया होगा जल्दी जल्दी में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।